नमस्कार, स्वागत है आपका JJN News में और मैं हूं आपके साथ HIMANI. कोटद्वार क्षेत्र में लगातार हो रही भारी बारिश से जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। क्षेत्र के सभी नदी नाले एक बार फिर उफान पर हैं। वहीं किशनपुर के पास तेली स्रोत में आए तेज बहाव में एक कार बह गई है। आपको बता दें कि खोह नदी में भी एक बच्चे के बहने की सूचना है, जिसे उसकी मां ने जान पर खेलकर नदी में डूबने से बचा लिया। बताया जा रहा है कि पनियाली गदेरा एक बार फिर उफान पर आ गया है। वहीं लगातार हो रही बारिश के चलते कोटद्वार दुगड्डा राष्ट्रीय राजमार्ग पर कई जगह भारी मलबा और बोल्डर आ जाने से मार्ग बंद होने के कारण कोटद्वार से पर्वतीय क्षेत्र का संपर्क पूरी तरह टूट चुका है। इस दौरान मार्ग बंद होने से पर्वतीय क्षेत्र के दूरदराज के ग्रामीण क्षेत्रों में खाद्यान्न सामग्री भी नहीं पहुंच पा रही है, जिससे नागरिकों को भारी संकट का सामना करना पड़ रहा है। वहीं मामले में जिलाधिकारी डॉक्टर आशीष चौहान और वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक श्वेता चौबे के निर्देश पर स्थानीय प्रशासन और पुलिस की टीम के साथ ही एसडीआरएफ पूरी तरह मुस्तैदी के साथ क्षेत्र में तैनात है। जबकि कलाल घाटी चौकी इंचार्ज दिनेश कुमार ने बताया कि तेली स्रोत नदी में तेज बहाव में बही कार को निकालने का प्रयास किया जा रहा है। उन्होंने लोगों से भी अपील की है कि वे नदी के किनारे ना जाएं। फिलहाल इस खबर में बस इतना ही। बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहें JJN News के साथ। धन्यवाद।